दोस्तों नमस्कार, आयुर्वेद शाला में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको वंशलोचन के बारे में बताएंगे। वंशलोचन का उपयोग आयुर्वेद में बहुत सारी दवाइयाँ बनाने में प्रयोग किया जाता है। वंशलोचन मोटे बांस और जो लंबे बांस होते हैं उनमें ये पाया जाता है। बांस पक जाने के बाद उनकी गांठों में यह जम जाता है। बांसों को काट कर सुखाया जाता है, उसका रस भी उसके साथ सूख जाता है। इसके बाद बांसों को फाड़कर वंशलोचन को निकाल लिया जाता है। आपको हम वंशलोचन दिखाते हैं कि ये कैसा होता है। वंशलोचन का रंग सफ़ेद नीलेपन पर होता है। इसका स्वाद फीका होता है और तासीर ठंडी होती है। इसकी तुलना आप कुल्फा के बीज से, कासनी और सफ़ेद चंदन से कर सकते हैं। वंशलोचन आपको ना मिले तो आप इन तीनों में से एक चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं। आइए आपको हम वंशलोचन के फ़ायदे बताते हैं। छोटे छोटे बच्चों को कफ की समस्या हो जाती है, वह उसे थूक नहीं पाते, खांसी के कारण वह बेहोश हो जाते हैं। इसलिए 10 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए आधा ग्राम वंशलोचन का चूर्ण लें, दो चम्मच शहद मिलाकर इसे रोज़ सुबह खाली पेट देने से इसका रोग दूर हो जाता है। दोस्तों, जिन व्यक्तियों को दमे का रोग है वह 20-20 ग्राम की मात्रा में वंशलोचन और पीपल को अच्छी तरह से पीस लें। पीसने के बाद इस मात्रा में से दो ग्राम मात्रा लें और वह एक चम्मच शहद में मिलाकर सुबह खाली पेट लेने से यह रोग दूर हो जाता है। जिन महिलाओं को गर्भपात की समस्या है वह वंशलोचन का चूर्ण आधा ग्राम लें। यह दूध के साथ या पानी के साथ आप ले सकते हैं। इससे गर्भपात की समस्या खत्म हो जाती है और इससे गर्भ शक्तिशाली बनता है और इससे गर्भवती स्त्री और बच्चे का स्वास्थ्य ठीक रहता है। जिन लोगों के हाथ पैरों में जलन रहती है वह एक ग्राम की मात्रा में वंशलोचन लें, उसे एक चम्मच शहद में मिलाकर चाटने से यह रोग समाप्त हो जाता है। पेट में गर्मी के कारण मुंह में छाले पड़ जाते हैं। वंशलोचन का एक चुटकी चूर्ण लें, उसे शहद में मिलाकर मुंह में लगाएं, इससे छाले की समस्या समाप्त हो जाती है। इसका इस्तेमाल महिलाएं, बच्चे, बड़े बुजुर्ग सभी कर सकते हैं। जिन लोगों का वीर्य पतला है वह 30 ग्राम वंशलोचन लें, तीन ग्राम छोटी इलायची लें, उसे अच्छी तरह से पीस लें। इसकी एक ग्राम मात्रा या पिसी हुई मिश्री के साथ सुबह के समय और शाम के समय दो समय लीजिए, इससे वीर्य गाढ़ा होता है। जिन लोगों के शुक्राणु कम होते हैं वह 60 ग्राम वंशलोचन लें, 40 ग्राम मिश्री लें, उसे अच्छी तरह से पीस लें। 5-5 ग्राम की मात्रा में उसे सुबह और शाम दूध के साथ आप ले सकते हैं। इससे आपके शुक्राणुओं में बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, हमारे ऐसे ही नए उपयोगी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेद शाला को आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि आयुर्वेद शाला है आयुर्वेद की पाठशाला। नमस्कार।